हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। अगर आप लोग lockdown में restaurant style coffee को मिस कर रहे हैं तो चलिए आज हम लोग घर पे बनाते हैं पाँच मिनट में restaurant style coffee. बस हमें कुछ स्टेप्स फॉलो करने हैं, हमारा कॉफ़ी रेडी। मैंने यहाँ पे एक बाउल ले लिया है और बाउल में हमें कॉफ़ी, शुगर और वाटर, हॉट वाटर तीनों को एक मात्रा में ले लेना है। आप जितनी भी बनाएं तीनों की क्वांटिटी सेम रखें। और बस हमें इसको बीटर से चार मिनट के लिए बीट कर लेना है और आपका coffee ready, restaurant style coffee पाँच मिनट में रेडी हो जाएगा। आप देखिए, इस लो स्पीड पर बीट करना है इसको। कितना लाइट होते जा रहा है कलर इसका, आप देख सकते हैं। बहुत अभी एक मिनट भी नहीं हुआ है और इसका कलर कितना चेंज होने लगा है। आप इसको चार मिनट तक बीट कीजिएगा जब तक इसके स्टिप पिक्स ना आ जाएं। बहुत ही इजी बन जाता है ये घर में। ये देखिए, दो मिनट के बाद इसके कलर में देखिए कितना चेंज आया है। दो मिनट इसको हम और बीट करेंगे। ये देखिए, दो मिनट के बाद आप इसको देख सकते हैं स्टिप पिक्स आ गए हैं और ये हमारा रेडी हो चुका है। हमने दो स्टेप्स को फॉलो कर लिए। पहला हमने सारी चीज़ें इक्वल ली, दूसरा हमने उसको बीट कर लिया। अब आइए हम इसे सर्व करते हैं। तो सर्व करने के लिए यहाँ पे ये जो हमने फोर्थी बनाया है, आपको बता दें ये बहुत कड़वा होता है, स्ट्रॉन्ग होता है। तो इसलिए सबसे पहले आप एक चम्मच लें, फिर इसमें दूध ऐड करें, फिर इसको टेस्ट करें, उसके बाद आप इसमें और फोर्थी डालें। आप एक ही बार बहुत ज़्यादा फोर्थी डाल देंगे फिर आपका कॉफ़ी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, तो इसलिए इस बात का ध्यान रखें। पहले मैंने इसमें फोर्थी डाला, अब मैं इसमें मिल्क ऐड करूँगी। मिल्क अपने आप रिक्वायरमेंट के हिसाब से ले सकते हैं। मैंने यहाँ तीन सौ एम एल दूध लिया है, आप देख सकते हैं। और इसमें आप जैसे चाहे वैसे ले सकते हैं। मैंने कोल्ड मिल्क लिया है और आप यहाँ पे चाहें तो हॉट मिल्क भी डाल सकते हैं, आपकी इच्छा, आप जैसे पिए। मैंने यहाँ पे कोल्ड मिल्क लिया है। अब मैं इसको क्या करूँगी, अच्छे से मिक्स करके पहले टेस्ट कर लूँगी। टेस्ट करने के बाद मैं फिर इसमें और फोर्थ ही डालूँगी।
अगर आपको मिल्क में चीनी डालना हो तो आप पहले से डाल सकते हैं। और ये जो हमारा बच जाता है, फोर्थ ही जो हमारा बच जाता है, आप उसको वन वीक तक फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। आप उसको एयर टाइट डब्बे में रख दें और आपको नेक्स्ट डे आप यूज़ कर सकते हैं बहुत आसानी से। ये देखिए हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया, बहुत आसानी से बन जाता है ये। अब हमें ऊपर से थोड़ा सा और फोर्थ ही डालेंगे, थोड़ा सा डेकोरेट करने के लिए। आपकी इच्छा हो तो डालें, ना तो ज़रूरी नहीं है इसको डालना, बस इसमें आपको ऐसे करना है। थोड़ा सा हमने ऊपर से डाल दिया, मैं और थोड़ा दूध डाल रही हूँ। और आपका देख सकते हैं कॉफ़ी ऑलमोस्ट अब रेडी हो चुका है। मैंने दूध के ऊपर थोड़ा सा इसको स्क्वेयर से मिक्स कर दिया है फोर्थी को। तो आपने देखा ना कितना आसान है इसे बनाना, पाँच मिनट से ज़्यादा टाइम नहीं लगा बिल्कुल। बस हमें फोर्थी बनाना है और कॉफ़ी मग में डालना है, हमारा कॉफ़ी रेडी। अब इसे आप जो बच गया है उसे एयर टाइट कंटेनर में डाल के रख दें, फ्रिज में रख दें। ये वन वीक तक ख़राब नहीं होगा। और आपका जब भी मन हो मग उठाएं, मिल्क डालें और फोर्थी डालें, मिक्स करें, एंजॉय करें। अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मुझे बताएं कि कैसा रहा मेरा ये आज का वीडियो। मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं, जिससे मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहले पहुंचे। धन्यवाद।